हैं कि खबरों के दम पर किन स्टॉक सेक्टर्स में दिखेगा एक्शन। कंपनियों के जून तिमाही के नंबर्स भी काफी सारे जारी हो रहे हैं, उन सब की डिटेल लेकर वरुण हमारे साथ जुड़ चुके हैं। वरुण, मॉर्निंग। कल कौन से महत्वपूर्ण नंबर्स निकल कर आए हैं, कैसे रहे हैं?
मॉर्निंग नेहा। तो एफ एन ओ में काफ़ी सारे नंबर्स निकल के आए हैं जिनकी चर्चा हम करेंगे।
करेक्ट।
सबसे पहले कैनफिन होम्स मिले जुले नतीजे हैं, क्योंकि एन आई अगर आप देखेंगे तो दो सौ पचासी करोड़ पे आया है, दो सौ चौहत्तर करोड़ का अनुमान था। मुनाफा भी एक सौ तिरासी पॉइंट पाँच करोड़ पे आया है, एक सौ छियासठ करोड़ का अनुमान था, यानी कि अनुमान से बेहतर है। लेकिन ग्रॉस एन पी एस और नेट एन पी एस में मार्जिनल बढ़ोतरी देखने मिले, कोई ज़्यादा नहीं। ग्रॉस एन पी एस बता देता हूँ, zero point five five percent से बढ़ के zero point six three percent पे आए हैं, zero point five five percent के आसपास का ही अनुमान था। L and T finance numbers अच्छे लग रहे हैं। एन आई अगर आप देखेंगे one seven five three crore पे आया है, जबकि one five four four crore का अनुमान था। मुनाफा पाँच सौ तीस करोड़ पे आया है, पाँच सौ बीस करोड़ का अनुमान था। Gross N P S, net net N P S कमी देखने मिली है। रिटेल पोर्टफोलियो जो है वो अब बयासी परसेंट है। डिसबर्समेंट रिटेल के पच्चीस परसेंट की बढ़ोतरी हुई है, लेकिन जो रिटेल निम्स प्लस फीस है ग्यारह पॉइंट आठ सात से गिर के ग्यारह पॉइंट सात परसेंट पे आए हैं, तो ये एक मार्जिनल गिरावट है, बाकी नंबर ठीक ठाक है। टाटा कम्युनिकेशन मिले जुले नतीजे हैं। आय अगर आप देखेंगे तो चार पॉइंट चार परसेंट की बढ़ोतरी है, मार्जिन इक्कीस पॉइंट पाँच परसेंट पे आए हैं, बाईस पॉइंट तीन परसेंट का अनुमान था, यानी कि अनुमान से थोड़े कम। और मुनाफा जो है तीन सौ बयासी करोड़ पे आया है, तीन सौ दस करोड़ का अनुमान था। इसके लिए मैं कह रहा हूँ कि मिले जुले नतीजे हैं। हैटसन एग्रो नतीजे अच्छे हैं, आय में करीब सात परसेंट की बढ़ोतरी है, मार्जिन आठ पॉइंट आठ परसेंट से बढ़ के ग्यारह पॉइंट एक परसेंट और मुनाफा जो है बावन करोड़ से बढ़ के अस्सी करोड़ पे आया है। छः रुपये प्रति शेयर के डिविडेंड का ऐलान किया है। और दो कंपनियां हैं, F P E L daylight और एफ पी अल्फा, इसमें निवेश करने को बोर्ड की मंजूरी मिली है। तमिलनाडु स्थित प्लांट में विंड और सोलार एनर्जी के खपत के उद्देश्य से ये निवेश जो है ये करने वाले हैं। और आखिरी में फिनोलेक्स इंडस्ट्रीज ऑपरेशनली गुड है, क्योंकि रेवेन्यूज करीब करीब एक परसेंट गिरे हैं, लेकिन मार्जिन्स में दो ढाई परसेंट के आसपास का इजाफा है, मुनाफा सोलह परसेंट बढ़ के आया है।
हम्म तो कह सकते हैं कि अमूमन अधिकतर नंबर्स जो आए हैं वो ठीक ठाक ही यहाँ पर है, मिक्स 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 पैक रहे हैं, बहुत खराब भी नहीं रहे हैं।
मिक्स, हाँ,
अच्छा, ये बता दीजिए आज कौन से नंबर्स आने हैं, ट्रिगर्स कौन से हैं और खबरों के दम पर कहाँ एक्शन है?
हम्म आज मजा आएगा। इन्फोसिस, एच यू एल <laughs> हालांकि H U L की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो सवा चार बजे है, तो शायद ये पोस्ट मार्केट ही आने वाले हैं।
हाँ, big numbers, very big numbers.
और अगला तो इन्फोसिस है, तो यहाँ पे आप नज़र रखेगा। एफ एन ओ में भी काफ़ी सारे कंपनियां हैं, Coforge, Havells, Mphasis, Persistent, United Spirits, Dalmia Bharat, India Mart Intermesh, इन सब पे नज़र रखेगा। इनफैक्ट इंडिया मार्ट इंटरमेश तो नतीजों के साथ साथ बायबैक पे भी बोर्ड विचार करने वाला है। T T K health care delisting offer जो है वो आज से खुलेगा। आपको याद होगा इन्होंने अपने डीलिस्टिंग प्राइस में बदलाव भी किया था, जो नया प्राइस था बारह सौ रुपये एक बारह सौ एक रुपये का था। आ, इसके साथ साथ रिलायंस इंडस्ट्रीज सबसे इम्पॉर्टेंट, आज वो डीमर्जर जो है जियो फाइनेंशियल के साथ उसकी एक्स डेट है, उसके चलते नौ से दस बजे के बीच में एक स्पेशल प्री ओपन सेशन है जहाँ पे प्राइस डिस्कवरी होगी, तो यहाँ पे नज़र रखेगा। और जियो फाइनेंशियल बाकी इंडाइसेस में भी होगा आज से शामिल। एक्स डेट है T C S, H C L Tech, M R F dividend की, और पार्लियामेंट में मानसून सेशन जो है वो आज से शुरू हो रहा है। I P O update finally Netweb Tech अगर आप देखेंगे तो नौ पॉइंट पाँच पाँच टाइम्स भरा है, रिटेल का हिस्सा नौ पॉइंट चार आठ टाइम्स इसमें भरा है। खबरों के दम पे फेडरल बैंक क्यू I P का फ्लोर प्राइस एक सौ बत्तीस रुपये उनसठ पैसे तय हो चुका है और चौबीस जुलाई को बोर्ड की बैठक है जहां पे इशू प्राइस तय करेंगे ये। श्री सीमेंट zee business की खबर पर मोहर है, आपको याद होगा ग्यारह जुलाई को हमने आपको खबर दी थी और फाइनली श्री सीमेंट की तरफ से ये आया है कि श्री सीमेंट को कॉर्पोरेट मंत्रालय से इंस्पेक्शन के लिए लेटर मिला है। कॉर्पोरेट मंत्रालय का श्री सीमेंट के खिलाफ आदेश आया है, रिलेटेड पार्टी, कॉर्पोरेट गवर्नेंस और इनकम टैक्स में धांधली के आरोप जो है वो लगाए गए हैं। आ, इसके अलावा कॉनकॉर यहाँ पे नजर रखिएगा, कुछ दिनों पहले ही खबर आई थी कि कॉनकॉर को एफ एन ओ से बाहर किया जा रहा है। अब खबर आई है कि कॉनकॉर के जो एफ एन ओ कॉन्ट्रैक्ट्स है वो आगे भी जारी रहेंगे, इसको एफ एन ओ से बाहर नहीं किया जा रहा है। N C L A T के एन सी एल टी का जो आदेश था आई बी सी का, उस पर स्टे लगाने के चलते एन एस ई ने ये कदम उठाया है। पी एन सी इंफ्राटेक कंपनी ने एन एच ए आई के साथ तीन नए एच ए एम प्रोजेक्ट के लिए कंसेशन करार जो है वो कर लिया है। इस प्रोजेक्ट की कीमत जो है तीन हज़ार दो सौ चौंसठ करोड़ के आसपास के है। Krishna diagnostic national health mission Rajasthan ने कंपनी को दिए जो लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस है उसको कैंसिल कर दिया है। पूरे राजस्थान में लेबोरेटरी सर्विसेज मुहैया कराने के लिए इसके पहले कंसोर्शियम को लेटर ऑफ इंटेंट मिला था, उसको अब वापस ले लिया गया है। प्रमोटर एक्शन में अगर आप देखेंगे, फंड एक्शन में T C S L I C ने हिस्सा बढ़ाया है, क्यू वन में चार पॉइंट चार सात परसेंट से बढ़ा के चार पॉइंट छह तीन परसेंट अब हो चुका है। श्रीराम फाइनेंस में जे पी मॉर्गन यहाँ पे इन्होंने हिस्सेदारी घटाई है, हिस्सेदारी करीब zero point zero four percent से घटाई गई है। और Equitas small finance bank D S P trustee ने यहाँ पे अपनी हिस्सेदारी घटाई है, करीब zero point three two percent से हिस्सेदारी जो है सत्रह जुलाई को घटाई गई है।
ओके, चलिए, तो ये वो नंबर्स हैं जिन पर हमें करना है फोकस और ऑफ कोर्स यहाँ पर अच्छा खासा एक्शन हमें बनता हुआ दिखाई देगा।